नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Zomato Ltd के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। आपके सामने रिजल्ट हैं कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं मिलियन में। बात करेंगे रिजल्ट के फॉर्मेट की, तो सबसे लास्ट में जो कॉलम है वो जून 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम है वो मार्च 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो बात करते हैं third number point total income की। जून 21 क्वार्टर में कंपनी की इनकम थी 9,166 मिलियन की, मार्च 22 क्वार्टर में ये हुई 13,500 मिलियन की और जून 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम रही 15,820 मिलियन की। तो टोटल इनकम की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहां पर हमें 73% की वृद्धि इनकम में होते हुए दिखाई दे रही है ईयर ऑन ईयर में। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहां पर इनकम 17% बढ़ते हुए नजर आ रही है। बात करते हैं एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। जून 21 क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे बारह हजार पांच सौ संतानवे मिलियन के, मार्च 22 क्वार्टर में ये हुए सत्रह हजार सत्रह मिलियन के और जून 22 क्वार्टर में एक्सपेंसेस रहे सत्रह हजार छह सौ सतहत्तर मिलियन के। तो एक्सपेंसेस को देखें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से 22 क्वार्टर में, तो यहां पर हमें 40% की वृद्धि एक्सपेंसेस में होते हुए नजर आ रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहां पर हमें जो एक्सपेंसेस है वो 4% बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के बारे में। तो बात करते हैं ninth number point loss before tax की। जून 21 क्वार्टर में 3,590 मिलियन के लॉस थे, मार्च 22 क्वार्टर में ये तीन हजार पांच सौ चौरानवे मिलियन के लॉस में कन्वर्ट हुए और जून 22 क्वार्टर में 1,860 मिलियन के लॉस बिफोर टैक्स रहे। तो लॉस बिफोर टैक्स को देखें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहां पर हमें कंपनी के लॉस ईयर ऑन ईयर में घटते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहां भी हमें लॉस बिफोर टैक्स में कुछ कमी होते हुए दिखाई दे रही, कंपनी के लॉस घटे हैं। बात कर लेते हैं eleventh number point loss for the period oblique year, यानी कंपनी के नेट लॉस। जून 21 क्वार्टर में 3,607 मिलियन के नेट लॉस थे, मार्च 22 क्वार्टर में तीन हजार पांच सौ संतानवे मिलियन के लॉस हुए और जून 22 क्वार्टर में 1,860 मिलियन के नेट लॉस रहे। तो अगर हम नेट लॉस को देखें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहां पर हमें लॉस में कमी होते हुए दिखाई दे रही है ईयर ऑन ईयर में। अगर हम बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहां पर हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी लॉस घटते हुए नजर आ रहे हैं। ओवरऑल रिजल्ट्स की बात की जाए तो हमें कंपनी का चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो या ईयर ऑन ईयर हो, उस परफॉर्मेंस में कुछ सुधार होता हुआ दिखाई दे रहा है। जो कंपनी के लॉस हैं year on year quarter on quarter दोनों में ही हमें कुछ कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। कंपनी ने प्रॉफिट नहीं दिखाया है लेकिन लॉस में कुछ कमी हुई है। धन्यवाद।